नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साज़िश में आज बात इसराइल को लगे एक बहुत बड़े जटके की करते हैं इरान के एक बड़े हत्यार ने इसराइल के युद्ध में एंट्री माली है नेतन याहू को इस हैत्यार के बारे में जब से पता चला है उनकी नहीं पूरे इसराइली सेना की नीद उड़ गई है अब डर है कि एरान ने अगर युद्ध में एंट्री कर ली तो इसराइल कुद को कैसे बचाएगा इसराइल को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस बीस नहीं, सौ दो सो नहीं, बलकि 358 मौत देना चाहता है इरान इसराइल के सामने इतने दुश्मन खड़े हो गए हैं कि उसे 358 मौत देना चाहते हैं इसराइल ने गाज़ा पर जितने बम गिराएं हैं, उसका बदला 358 मौत से लेना चाहते हैं 358 मौत के क्या माइने हैं? 358 मौत का खौफ कितना ज़्यादा है? यह इस सुप इसराइल के चारों तरफ यमराज बनकर मतरा रहा है यहां हेजबुल्ला भी है, इरान भी है, खुथी भी है और अब इराग का वो मिलीशिया भी है जिसने अमेरिका का जीना मुश्किल कर दिया है आखिर 358 मौत है क्या? और इसराइल क्यूं इस से घबराया हुआ है? क्योंकि यह एक ऐसा हत्यार है जो इरान से निकल कर अब हिजबुल्ला के पास पहुँच गया है खुथी इसे लगातार फायर कर रहा है 358 मौत की मिस्टरी अब खुल कर सामने आ गई है इसी मिसाइल से या कहें ड्रोन से हिजबुल्ला ने इसराइल के बहुत बड़े सीक्रेट एजेंट को मार गिराया है हिजबुल्ला के महसचेव हसन नसरल्ला ने कहा था कि वो इसराइल के खिलाफ उनका हर विकल्ब तयार है और इसी का हिस्सा है 358 मौत ये है जमीन से आस्मानी टार्गेट्स को खत्म करने वाली 358 मिसाइल और ये बांट रही है 358 मौत हिजबुल्ला ने इसी मनराने वाली मिसाइल से इसराइल के बहुत ही खास ड्रोन हरमेज को मार गिराया हरमेज 450 इसराइल का बहुत ही भरुसेमन ड्रोन है जिससे एंटी टैंक मिसाइल फायर की जाती है जब ये ड्रोन लेबनन के आस्मान में पहुँचा तो हिजबुल्ला ने उस पर 358 मौत माटने वाली मिसाइल फायर की और देखिए क्या नतीजा निकला ये इरान का वो हर्फन मौला हथियार है जिसे ड्रोन भी कहा जाता है ये इरान की मिसाइल भी है जो इरान की ड्रोन टेक्नलोची को मौत बरसाने वाली सबसे नई तकनीक साबिद कर रही है इरान से निकली 358 बार, इसरेल के खुफिया मिशन को दुआ दुआ कर रही है ये मिसाइल भी है और डून भी, ये कैसे अपने टार्गेट को खत्म करती है इसकी तक्नीक की बहुत बारीक बातें समझ लीजे 358 नाम की ये मिसाइल एक डून की तरह काम करती है जो फायर करने के बाद आसमान में आठ नमबर के आकार की तरह गश्ट लगाते रहती है और जैसे टार्गेट इसकी जट में आता है, ये उस सिजा कर टक्रा जाती है 358 मिसाइल में आगे की तरफ लगा, इंफ्रा रेड सेंसर इसे टार्गेट की भनक देता है और पर ये अपने निशाने की तरफ बढ़ जाती है ये एक ड्रॉन से तेज रफतार से चलती है, जबकि एक मिसाइल के मॉकाबले में इसकी स्पीड कम होती है अमेरिका से लेकर यूरोप तक इसी मिसाइल की बात कर रहा है इस्यूराइल में भी यही मिसाइल चर्चा में है हेस्बूला ने जब से इस्यूराइल का centrally ड्रोन मार गिराया है तब से लेबनान के आस्मान में चिंगारी की नई शुरुआत हुई है जो इस जंग के दाइरे को और बढ़ा सकती है इस बीच इरान से एक नई तस्वीर वारल हो रही है ये है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने की जो इरान के घाजा नाम के ड्रोन को देखने पहुंचे है इस ड्रोन को इरान का सबसे पावर्फुल लीडर क्यों देख रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में इसके मतलब निकाले जा रहे है इरान ने घाजा नाम का जो ड्रोन बनाया है ये 2000 किलोमेटर के दाइरे में उपरेट कर सकता है ये 35 घंटे तक 300 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ़तार से ओडान भर सकता है 35,000 फीट की उच्छाई तक ओड़ सकता है और सबसे ख़दरनाक बात ये 13 मिसाइल लेकर ओड़ सकता है ठीक ऐसे ही अपने हथियार इरान ने रूस को भी दिखाये थे जब 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया अनकि जो दस्वीरे सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की खास-खास मिसाइल देखने तेरान आये इरान ने उनके सामने अपने एक-एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को योकरेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरोस्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटिया जनरल आमर अली हाजी जादे साथ-साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है तब शोईगो ने 358 नाम के इस मिसाइल में बहुत दिल्चस्पी दिखाई और इरान के अफसरों ने भी बताया कि इस हथियार से वो योकरेन के ड्रोन और प्रूस मिसाइल को खत्म कर सकते हैं एसा हथियार जिसमें पूतिन को भी दिल्चस्पी है वो बहुत बड़ा कहर बरबा सकता है इसमें कोई शक नहीं 358 की रेंज अब इरान से लेकर योकरेन और योकरेन से लेकर इस्रेल तक हो गई है ये बात साफ है कि 358 मौत वाकई इसरेल में मौत माटने के लिए तैयार की गई है जब से इरान की मिसाइल का खत्रा बढ़ा है तब से इसरेल की ड्रोन एक्टिविटी कम हो गई है जाहिर है कि नेतनियाहू अब ये जानते हैं कि अगर हिजबुल्ला को रोकना है तो सिर्फ ड्रोन से काम नहीं चलेगा क्योंकि लेबनान के आस्मान में 358 मौत मनरा रही है इस वर्त पश्य मेश्या में युद्ध की जो आग लगी हुई है घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इसरेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इसरेल और लेबनन का बॉर्डर भी है यहां भढ़के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भढ़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नितन्याहू दूसरे हैं इरान के राश्यपती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्यपती जो बाइडन और चौते हैं युर्प से लेकर अमेरिका तक सबको हिला देने वाले रूस के राश्यपती व्लादे मेर कोटे अनखनो ननाचेख अनखो लो नाचो अदल निचखोन अनखो मेर के राश्यपती जो बाइडन अनको मेद मारीखी मेत्मिखतो तत्मिखा शला मिम्शला अमेरिकानी तत्मिखा शला आमा अमेरिकानी लेकिन इस स्वट सबसे ज़ादा एक्टिव एरान है एरान में हेजबॉल्ला और यमन के हुथी विद्रोयों तक जानते हैं इस वक्त लेबनन और एजरेल के मौत वाले बॉर्डर पर हेजबॉल्ला का पूरा कंट्रोल है हेजबॉल्ला अब ऐसी मिसाइल फायर कर रहा है जिसके आगे इसरेल के टैंक तोप रगड़ते हुए नजर आ रहे है हेजबॉल्ला ने निकाली है तीन बहुत ही ख़तरनाक एंटी टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हेजबॉल्ला के पास बहुत बड़ा दखीरा है हेजबुल्ला तीन तरह की एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल इस्तिमाल कर रहा है ये है कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलो मीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुगा है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हेजबुल्ला के पास है दूसरी है BGM-71 टो एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल रेंज है 3,5 किलो मीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हेजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉंकोर्स रेंज 4 किलो मीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है तीनों मिसाइल बहुत ही घातक हैं और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अग्ड़े उड़ाए हैं उससे ये बात साबित हो जाती है है जब लगदाव की उसका हर हमला इसरेल को मुखू जबाभे हैद न फिल ऐायाम इल्गल मादया मौज जड़ाएज जड़ जड़ाएदा नातिनियाव मिन गलैंट, मिन गनेतस, मिन आखरीन बातिजाह लग्णा कुल मिलाकर ये बात साफ है कि अब हिजबुल्ला तीन सो अठावन मौद के साथ इसरेल पर हमला कर रहा है दक्षन लेबनन और उत्तरी इसरेल के भी जो बोडर है, वहाँ तनाव बहुत ज़्यादा है कब कहां बम भटेगा, कहां धमाका होगा, ये या तो हिजबुल्ला जानता है या फिर इसरेल की सेना वैसे इहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद का एपी सेंटर घाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है यहाँ तैनाद संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर हैं, लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरेल की सेना ने अपना गोला बारूट तैयार रखा हुआ है तोपों से जो गोले फायर किये जाएं ने वो पहले से ही रेडी मोड में रखे गए हैं इसरेल की रेजर फोर्ट भी आसपास के इलाखों में तैनाथ है हालाद 2006 की बाद जैसे बनते हुए नजर आ रहे है और अब हिजबुल्ला के हमलों के बाद सब की नजर इरान पर है